Laxmi Nagar में निर्माण विहार Metro Station के पास आज आपके लिए 50-50 गज के दो Flat लेकर आया हूँ। ऑन पेपर ये 40 गज है, मौके पे ये करीब 50 गज के राउंड में ही बैठता है। एक Flat ये आपका सामने है और इसमें अभी ताला लगा हुआ है, रेंट पे चढ़ा हुआ है ये Flat. ये सामने आपका सेकंड Flat है, इसका रेंट आता है दस हज़ार रुपये और सामने वाले का रेंट आता है बारह हज़ार रुपये। दोनों एक ही साइज़ में है, बट उसमें आपको बेड वगैरह लगा के मिलता है। ये आपका फर्स्ट बेडरूम, अगर रेंटल इनकम के लिए देख रहे हो तो वो भी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, और रहने के लिए देख रहे हो तो आप बेडरूम का साइज़ देख सकते हो, ग्यारह बाई दस का साइज़ है, आराम से डबल बेड आएगा, प्रॉपर वेंटिलेशन है, सामने वुडन वर्क किया हुआ है, इधर की साइड वेंटिलेशन के लिए एक साफ्ट है और एक साफ्ट इस साइड है, दो साफ्ट है इसमें। अगर आप रहने के लिए देख रहे हैं तो दो Flat आपके लिए बहुत ही कम प्राइस में आया हुआ है। ये इसका कॉमन टॉयलेट है, कॉमन टॉयलेट का भी साइज़ आप देख सकते हैं, बढ़िया साइज़ है, वेंटिलेशन के लिए पीछे साफ्ट है इसमें भी। और इसी के सामने ये आपका मॉडुलर किचन है, इसमें आपको रंग पेंट वगैरह सब कुछ करा के मिलेगा। प्राइस मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। दो Flat सेल के लिए आए हुए हैं, दोनों एक ही फ्लोर पे हैं। ऑन पेपर चालीस चालीस गज है, मौके पे ये पचास पचास गज के Flat बनते हैं। फ्रंट दोनों फ्लैटों का तीस से बत्तीस फीट का है। ये इसका सेकंड बेडरूम है। रेंटल इनकम के लिए देखते हैं तो ये आपको दस हज़ार रुपये में ये वाला Flat आपको एज it is मिलेगा, और अगर फर्निश्ड करके देते हैं तो बारह से तेरह हज़ार रुपये में चढ़ता है ये। स्टूडेंट्स वगैरह को देते हो तो वो डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट्स रह रहे हैं एक फ्लोर पे, एक Flat में, उसके ऊपर रेंट डिपेंड करता है। ये इसका सेकंड बेडरूम है, दस बाई नौ का साइज़ है सेकंड बेडरूम का। इसमें भी आपको वुडन वर्क करके देते हैं, लाइट नहीं जल रही फिर भी वेंटिलेशन देख सकते हैं। आपको ये एसी लगाने के लिए स्पेस दिया हुआ है। ये सामने बालकनी है, दोनों फ्लैटों की अलग अलग बालकनी इसकी ये रही, और सामने सेकंड वाले ब्लैक Flat की बालकनी है, ये इधर की साइड उसकी किचन है। दो गैस मीटर लगे हुए हैं इसके अंदर, गैस पाइपलाइन ऑलरेडी आई हुई है। ये आपकी किचन है, किचन के साथ सामने बिल्कुल राधु पैलेस है, राधु पैलेस के बिल्कुल बैक साइड में ही ये Flat है। और वेस्ट गुरु अंगद नगर लोकेशन आता है, Laxmi Nagar का लोकेशन है ये। Nirman Vihar Metro Station walking distance पे है। We three S mall बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे। अगर आप यहाँ से मंगल बाज़ार जाना चाहते हैं तो वो भी आप पाँच से दस मिनट में पहुँच जाएंगे। वॉकिंग, गाड़ी से बाइक से जाते हैं तो दो से तीन मिनट में ही पहुँच जाएंगे।
सेम जैसा आप ये फ्लैट देख रहे हो एज it is आपका दूसरा फ्लैट भी है, जो कि फ्रंट पे है। दोनों एक साथ आपको मिलते हैं। दोनों का प्राइस मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप देख सकते हैं। कम प्राइस में अच्छा फ्लैट आया हुआ है दोस्तों। अगर आप इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से देखते हैं या फिर रहने के पर्पज़ से देखते हैं तो दोनों के लिए आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। साइट विजिट के लिए डिस्क्रिप्शन नंबर दूंगा, आप मुझे कॉल कर सकते हैं और प्राइस भी मैं डिस्क्रिप्शन में ही मेंशन कर दूंगा। Thank you दोस्तों।